हाई गाईज हावे यू आल आम बिंदी एंड वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल सो आज मेरे यह अटायर से अप समझे गए होगे कि मैं आपके लिए स्टाइलिंग विडियो लेके आई हूँ यह जो black color का t-shirt है और यह ethnic skirt है उसको मैं थोड़ी accessories के साथ style up करूंगी तो आप भी इस नवरातरी season आपके पास अगर इसा simple black t-shirt हो ऐसे एक skirt हो आप इसको कैसे style कर सकते हैं वो मैं आपके बीच में लेके आई हूँ तो चलिए मेरे साथ let's get started तो यह simple t-shirt और यह skirt है इसको मैं इस festival season के लिए कैसे style up करूंगी वो आज मैं आपको दिखा रही हूँ सबसे पहले मैंने कुछ wooden की मेरे पास bangles पड़ी ती यह मैंने पहन ली जिस थोड़ा सबसा इसको style देने के लिए और मैरे पास यह वाली earring है यह earring मैंने पहन ली earring आप skip भे कर सकते हैं if you don't want too much of jewelries then you can easily skip the earrings बट यह वाले लोग के साथ यह earring अच्छी लग रही है सो अभी हम ऐसे एक बैल्ट लेगे दिस इस कोड़ी का बैल्ट है इसको हम अपने ब्लैक कलर के टॉप पे लगा देगे सो आप देख रहे हैं कि completely यह जो लोग है यह चेंज हो गया और बहुत ही ज्यादा stylish लगने लगा this is very appropriate for the garba and आप अगर घागरा चोली नहीं पहनना चाहते है इस ताइप से आप अपने स्कॉट को आप अपने यह स्कॉट को आप स्टाइल कर सकते हैं सो देखिए कितना अच्छा लग रहा है अगर आपने इसके साथ कुछ नेक पीस नहीं भी पहना फिर भी यह बहुत ही अच्छा और स्टाइलिश लग रहा है अब ही मैं आपको एक एक नेक पीस पहन के दिखाऊंगी कि यह वाले लुग को मैं सिर्फ नेक पीस की मदद से कैसे स्टाइल कर रहा हूँ तो फॉर्स्ट है यह यह वाले नेक पीस इसमने यह जो बीट्स बने हैं इसर तिबेट्यन बीट्स तो यह मैं लेकर कैसे उसको style कर रही हूँ देखिए कितना अच्छा लग रहा है अब देख सकते हैं it's looking very good very much appropriate for the garba so चलिए so ये neck piece के साथ मैंने आपको बता दिया कि ये squat कैसा लग रहा है but remember this belt is a game changer अगर आपको पूरे outfit को enhance करना है तो ऐसी एक belt आप जरूर पहनी है so second neck piece में ये पहन रही हूँ ये पूरे beats बने हुए है मोती है ये मोती का neck piece है isn't it looking nice very simple and very nice ये थोड़ा सा आपको simplest side पे आएगा और इसके साथ अगर आपको येरिंग नहीं पहननी है तो आप येरिंग जरूर skip कर सकते है बहुत ही अच्छा लग रहा है ये neck piece so ऐसे भी आप गर्वा में जाएगे तो it will look very good the third neck piece is this ये देखिए this is very much boho kind of a neck piece वाव पूरे outfit का show ही बदल गया आप देख सकते हैं कि outfit चितना अच्छा लग रहा है ये neck piece पहन के और ये neck piece के साथ अप छोटी सी earring पहनेगे तो अच्छी लगेगी don't wear big earring otherwise वो neck piece के साथ match हो जाएगी and it will not look good so ऐसे chunky neck piece के साथ अप इसे छोटी सी delicate सी earring पहनिए so this will look very nice so see this is looking so nice and it's really it's complimenting this entire festival look third neck piece is this ये भी सारे beads बने हुए है कांच के different different colors के और ये स्कॉट के साथ बहुत ही अच्छा लगेगा this will compliment my Scott Scott में जो orange और black और वो सारे color बने हैं तो वो वैसे ही matching है देखिए कितना अच्छा लग रहा है येरिंग के साथ भी ये compliment कर रहा है येरिंग इतनी ज्यादा stand out नहीं कर रही है because our neck piece is very heavy hearing should not be that loud it should not stand out it should it should look subtle otherwise ये भी बहुत ज्यादा stand out करेगा hearing भी बहुत ज्यादा stand out करेगा तो उसका शोर नहीं आएगा वो एक दूसरे में mix हो जाएगा so when you are wearing chunky earring wear your neck piece very light and subtle and if you are wearing very heavy neck piece then wear your earring very light or don't wear earring fifth neck piece is this this is also a tibetian and boho type of a neck piece it's very good ये देखिए वाव simple black top को कितने अच्छे से compliment कर रहा है neck piece अब देख रहे है और earring भी इसके साथ बहुत ही अच्छी लग रही है मेरी earring की बज़े से मेरा neck piece का show बिलकुल ही नहीं जा रहा it is complimenting each other so this is looking very nice garba you are going to rock with this look so it's looking very nice and this garba try this entire look and you will rock in garba party next neck piece is this this is my one of the favorite neck piece ये मुझा बहुत ही अच्छा लगता है और ये भी मेरे स्कॉट के साथ बहुत ही अच्छा लगेगा बिकास इसमें भी orange और सारे colors है so this will look very nice आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है you can easily play around with the hairstyle आप इसको tie भी कर सकते हैं tie भी बहुत ही अच्छा लगेगा आपको अगर बाल खुले नहीं रखने है तो you can easily tie the ponytail and see it's looking so nice अगर आप ponytail tie करेंगे तो आपकी earring बहुत अच्छे से दिखने लगे last neck piece is this black neck piece अभी यह black neck piece मैंने इसके लिए पहना है because आप सोचेगे मेरा top भी black neck piece be black but yes यह मैंने सिर्फ एक जो black top है यह अगर मैं इस पर neck piece नहीं पहनूंगे तो this top will look very blank तो मैंने इसको थोड़ा एक that vibe देने के लिए यह मैंने black neck piece पहना है because हम इसके अंदर इप्लम heavy earring पहन रहे है तो heavy earring के साथ if I will wear heavy multi color neck piece तो मेरी earring का show नहीं आएगा and both both will look मतलब एक दूसरे में mix हो जाएगे तो इसके साथ यह मैं heavy earring पहन रही हूं see this so अभी आप देख सकते हैं अगर मैंने दुसरा कोई neck piece पहना होता तो यह earring का show बिलकुल भी नहीं आता और earring और neck piece mix हो जाते बट इस ब्लैक तो ब्लैक इतना stand out नहीं कर रहा है और मेरी earring का show भी बहुत अच्छी तरीके से आ रहा है और यह मेरे outfit पे black color इतना अच्छे से घुल मिल गया है कि यह earring और मेरी neck piece mix नहीं हो रहे हैं so this is looking very nice so you can also try this look in this garba season and I'm sure you will love this look अगर आपको घगरा चोली पहनना नहीं है तो आप यह वाला लुक जरूर ट्राए करना इस नवरातरी season में ऐसे ही बहुत सारे outfit ideas आपके बीच में लेके आऊंगी जो आप इस नवरातरी में enjoy कर सकते हैं और play around कर सकते हैं अगर आपको घगरा चोली नहीं भी पहनना है तो मैं आपके लिए ऐसे सारे outfits ideas लेके आऊंगी जो आप नवरातरी के 9 दिन अलग-अलग outfit पहन के enjoy कर सकते हैं तो बहुत ही जल्दी आपको मिलती हूँ एक नए नवरातरी outfit idea के साथ तब तक के लिए मेरी channel को like and subscribe करना मत भूलिए और बहुत ही जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए bye bye see ya stay happy stay safe हुआ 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 है